Hello friends, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो अभी मॉर्निंग का टाइम है और मेरा काफ़ी आज लेट हो चुका था और बाकी सभी लोग ने जितने भी घर में हैं सब नाश्ता कर लिए हैं। और आज नाश्ते में मैं छिलका बनाई थी जो प्याज वगैरह मिर्चा वगैरह डाल के बनता है और बहुत टेस्टी लगता है, कभी कभी खाना चाहिए। क्योंकि आज अभी का जो टाइम हो रहा है अभी सवा बारह हो गया, अभी किट्टू भी अब फ़िलहाल आने वाला ही है। तो मैं सोची चलो मैं यहाँ पे नाश्ता वगैरह कर लिया है। और यहाँ पे जितना भी विंडो वगैरह का पर्दा था तो मैंने निकाल के धोई थी तो सूख भी गया है। तो मैं चलो इस साथ साथ मैं इसको लगा भी लेती हूँ। और आज लंच बनाने में भी मुझे थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि मैं आज लेट से बहुत घर में आज थोड़ा काम पड़ गया था तो मैं आज लेट से नहाई धोई हूँ। तो चलिए यहाँ पे पर्दा भी मेरा गेट वाला जो पर्दा है लग के डन हो चुका है और विंडो वगैरह का बाकी है। और किटू भैया स्कूल से आ गया है फ्रेंड्स, तो मैं यहाँ पे पर्दा निकाल लगा कर उसका मैं अभी लंच का तैयारी करूँगी। और फ्रेंड्स यहाँ पे किट्टू का गिफ्ट आया है, इनके बड़े पापा गिफ्ट भेजे हैं। तो बेचारा कब से उनको परेशान किया हुआ है कि मम्मा मेरा पार्सल आया है, आप ओपन कीजिए ओपन कीजिए। तो मैं इसको बार बार बोल रही हूँ बेटा रुक जाओ, मुझे पर्दा वगैरह लगा लेने दो, उसके बाद मैं आपका जो पार्सल आया मैं ओपन करूँगी। तो देखती हूँ मैं आप लोग के भी साथ शेयर करूँगी वो जो पार्सल आया हुआ उसमें क्या है क्या नहीं। सो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि वो गिफ्ट किट्टू के लिए कैसा लगा कैसा नहीं। और फ्रेंड्स मैं एक बात बताना चाहती हूँ आप लोग से, बहुत मैं क्या बताऊँ, इतनी मेहनत करती हूँ, इतनी वीडियो अच्छी बनाती हूँ, फिर भी व्यूज कम आते हैं, बहुत अंदर से दिल टूट जाता है। फिर भी सोचती हूँ चलो स्टार्टिंग में सबके साथ होता है। मैं सौरभ जोशी के भी ब्लॉग देखी थी, जो पहले वो आर्ट का ब्लॉग बनाते थे, तो कभी उनका भी कम व्यूज आते थे। कुछ जब लॉकडाउन हुआ था तब से वो ब्लॉग बनाना स्टार्ट किए तो उतना खास व्यूज नहीं आते थे। उनके एक छोटे जो भाई है पीयूष, उनका वीडियो डालते थे, उनका जो बात करने का तरीका थोड़ा कॉमेडी टाइप का बहुत लोगों को पसंद आने लगे। तो धीरे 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 उनका सब्सक्राइबर भी गेन हुआ, अच्छे व्यूज भी आने लगे। तो होता है स्टार्टिंग में किसी किसी का चैनल बहुत जल्दी ग्रो होता है, किसी किसी का चैनल बहुत लेट से ग्रो होता है। तो हार नहीं मानना है, बस लगे रहना है, दिल से मेहनत करना है। और यहाँ पे देखिए किट्टू का यहाँ पे जो पार्सल आया हुआ था मैं यहाँ पे ओपन कर रही हूँ।
और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए किट्टू का गिफ्ट जो है ओपन हो होने वाला है। और इसमें देखिए यहाँ पे रिमोट कंट्रोल गाड़ी है। ये अपने बड़े पापा से ही डिमांड किया था कि मुझे रिमोट कंट्रोल गाड़ी चाहिए। तो देखिए बहुत अच्छा है। तो मैं अभी आप लोग को ओपन करके दिखाती हूँ और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि इसका गाड़ी कैसा लगा कैसा नहीं लगा। सो प्लीज़, और जो मेरे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए और जहाँ अपने फ्रेंड लोग के साथ मेरे वीडियो शेयर कीजिए।
सो, देखिए यहाँ पे मैं निकाल रही हूँ गिफ्ट ओपन निकाल रही हूँ अभी। तो देखिए कितना सुंदर येलो कलर और ब्लैक कलर का कार है। और बहुत चलाने में तो इतना मस्त है, बहुत मज़ा आ रहा है चलाने में। तो ये किट्टू से भी जो कंट्रोल होना चाहिए वो अभी नहीं इसको करने आ रहा है। बट हाँ हम तो चला रहे तो बहुत मज़ा आ रहा है इसमें चलाने में। तो देखिए कितना बहुत अच्छा है। फ्रेंड्स एक बात और है, किट्टू का क्या है, अगर जो भी न्यू खिलौना आएगा, कुछ कितना भी महँगा हो या सस्ता हो, जो भी हो तो वो दो या तीन दिन वो अच्छे से खेलेगा, उसका बाद इसका जितना भी है सब कभी इधर फेंक देगा, कभी निकालेगा, क्या करेगा। और फ्रेंड्स इसमें जो सेल नहीं दिया हुआ है, जो बैटरी होता है, इसमें नहीं दिया हुआ है। और इसके साथ साथ स्क्रू भी दिया है, आप खोल के आप ये कर सकते हैं। और जो गाड़ी दिख रहा है उसी के अंदर चार्ज करने के लिए भी है, आप चार्ज कर सकते हैं। और ये जो रिमोट है, इसमें बैटरी अटेगी एक है, अब मैं आप लोग के अभी ओपन करके दिखा रही हूँ। और यहाँ पे ये जो गाड़ी है, ये चार्ज करने अंदर में ही इसका एक सेल भी है, बैटरी है। तो आप चार्ज, जैसे हम लोग फ़ोन चार्ज इस, इस सॉरी इसमें दो बैटरी लगेगी। और फ्रेंड्स उसमें भी एक सेल है चार्ज करना, जैसे हम लोग फ़ोन चार्ज करते हैं वो भी वो उसी तरह से चार्ज होगा। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे केबल दिया है चार्ज करने के लिए। तो बहुत अच्छा गाड़ी है, बहुत अच्छा और महंगा भी है। तो देखते हैं किटू कब तक इसको अच्छे से चलाता है। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैं लंच बनाने लगी हूँ। तो आज लंच में मैं बनाऊँगी कैता जो होता है लंबा लंबा वाइट कलर और ग्रीन कलर का। मैं तो कैता बोलती हूँ, जो हम लोग बिहार में, बिहार की मैं हूँ तो हम लोग तरफ़ कैता बोला जाता है। और कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग इसको क्या बोलते हैं। और फ्रेंड्स मेरा अभी फ्रिज भी बहुत मतलब गंदा हो चुका है, तो मैं फ्रिज भी एक दिन क्लीन करने वाली हूँ। तो देखती हूँ कब क्लीन करती हूँ, उसके लिए मुझे प्रॉपर टाइम चाहिए। तो चलिए मैं यहाँ पे लंच का तैयारी करती हूँ। और फ्रेंड्स और फ्रेंड्स जो कैता का सब्जी होता है ना, मुझे बहुत टेस्टी लगता है, जो मसाला भर के भी बनता है और उसमें चोखा डाल के भी आप बना सकते हैं। तो मैं आज तो मसाले डाल के बनाऊंगी जो अंदर में भर के बनता है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना स्टार्ट करती हूँ। और प्लीज़ आप लोग अभी जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, फटाफट मेरे अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पूरा वीडियो आप वॉच कीजिए, तब आप लोग को देखने के लिए बहुत अच्छा अच्छा इंटरेस्टिंग वीडियो मिलेगा। सो चलिए अभी मेरे वीडियो में बने रहें।
और फ्रेंड्स यहाँ पे जो कैता है लंबा लंबा, उसको मैं कट कर लूँगी क्योंकि उसमें जो मैं मसाला भरूंगी तो थोड़ा अच्छे से भर जाए। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इतना सारा कैता है और अभी फ्रिज में पड़ा हुआ है। तो इसका जितना बड़ा बड़ा साइज के बनाइएगा उतना अच्छा है। इसका भुजिया भी बहुत टेस्टी लगता है, तो मैं एक दिन भुजिया भी बनाई थी। और यहाँ मेरा कैता काट लिया मैंने और उसको थोड़ा देर मैं कढ़ाई में बॉयल करूँगी, क्योंकि कच्चा है तो उसमें हम डायरेक्ट चोखा भर के फ्राई नहीं कर सकते। मैं तो इसी तरह बनाती हूँ। सो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग कैसे बनाते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे जो
यहाँ पे मेरा गर्म पानी करने वाला है तो मैं इसी में गर्म पानी करती हूँ। वो हमेशा और गर्म देखिए यहाँ पे डाल देती हूँ कि मुझे टाइम नहीं लगे। ऐसे मैं पानी डालूँगी तो थोड़ी देर खोलने में भी टाइम लगेगा और वो जो पानी गर्म करने वाला है वो उसमें बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मेरा कैता में भी बहुत अच्छे से बॉयल हो चुका है तो मैं अभी आप लोग को दिखाती हूँ।
सो फ्रेंड्स यहाँ पे चलिए मेरा रेडी हो चुका है सारा काम जो भी मैंने तैयारी करना था। और यहाँ पे मैंने पेस्ट बनाने के लिए टमाटर रखी है बड़े बड़े साइज़ दो, तीन मतलब दो साइज़ काटी थी बड़ा बड़ा और तीन से चार टमाटर थी ओनियन काटी थी मैंने पेस्ट बनाने के लिए। क्योंकि जो मसाला होता है, मसाला में गोल की जीरा, लहसुन आदि मैं यही बना सकती हूँ, जो बेसिक मसाला होता है तो उसके, उस, उससे मतलब इसमें कैता में नहीं भरा सकता उतना ज़्यादा। तो उसके लिए मुझे अलग से पेस्ट बनानी होगी टमाटर और प्याज का। तो चलिए मैं यहाँ पे पेस्ट वगैरह बना के रेडी कर दिया है। और देखिए कितने अच्छे से कैता बॉयल हो चुका है और इसके अंदर जो बीज है तो मैं सब अच्छे से पहले निकाल लूँगी वन बाई वन करके। अगर अच्छे से मैं नहीं निकालूँगी तो वो टूट जाएगा और टूटने के बाद अगर मैं इसमें मसाला भरूँगी तो वो फ्राई करते टाइम टूट जाएगा या तो ग्रेवी में मैं डालूँगी तो टूट जाएगा। तो चलिए यहाँ पे सारा जितना भी है मैं वन बाई वन करके निकाल लेती हूँ। उसके बाद मैं मसाला फ्राई करूँगी। मसाला फ्राई करने के बाद इसमें मुझे भरना होगा। तो देखिए कितना सॉफ्ट और कितना एक भी टूटा हुआ नहीं है। तो चलिए यहाँ पे मसाला का मैं तैयारी करती हूँ। और यहाँ पे मैंने फ़ोरन में डाला है जीरा और तेज़पत्ता और हरी मिर्च, क्योंकि इसके मसाला अच्छे से फ्राई करनी होगी तभी टेस्ट आएगा। मेन तो मसाला में ही टेस्ट होता है।
तो देखिए यहाँ पे मैंने छोटा प्याज भी काट के रखी थी फ़ौरन के लिए और यहाँ पे जो पहले मसाला मैं बना के पेस्ट रखी हूँ, आदि आदि लहसुन गोल की जीरा, उसको पहले मैं अच्छे से फ्राई करूँगी। अगर ये अच्छे से तेल छोड़ देगा, उसके बाद मैं जो टमाटर और प्याज का पेस्ट बना के रखी हूँ, उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी। तो देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है और कितने अच्छे से तेल छोड़ रहा है साइड साइड से। तो थोड़ी देर के बाद मैं इसमें टमाटर का पेस्ट और ये दोनों ऐड कर दूँगी। और फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मसाला था वो अच्छे से भुन चुका है और यहाँ पे जो मैं टमाटर और अनियन का पेस्ट बना के रखी थी, मैं इसमें ऐड करूँगी दोनों साथ में। और पहले इसको अच्छे से भूंज लूँगी और क्योंकि पकना चाहिए, प्याज और टमाटर है तो दोनों अच्छे से पकना चाहिए। और देखिए यहाँ पे भी अच्छे से पक चुका है, तेल भी छोड़ दिया है। और यहाँ पे जो मैं कैता रखी थी तो मैं इसके अंदर भरूँगी अभी। तो अभी तो गर्म है तो मैं चम्मच से ही भर रही हूँ, क्योंकि हाथ से भरने में ज़्यादा ईजी होता है और फटाफट काम हो जाता है। तो थोड़ी देर के बाद मैं इसको ठंडा हो भी जाता है तो मैं साथ में भर दूँगी। तो देखिए यहाँ मैं आराम से अपना भर रही हूँ, क्योंकि अगर ये टूट जाएगा तो मसाला बाहर निकल जाएगा। भूजते टाइम, फ्राई करते टाइम या ग्रेवी में आप डालो तो बाहर निकल जाएगा। तो आराम से ये करना है, आराम से स्टिप करना है अंदर, तो क्योंकि टूटना नहीं चाहिए, नहीं तो सारा इसके मसाले बाहर आ जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा, सिर्फ़ कहता दिखेगा। तो चलिए यहाँ पे सारा मेरा भर चुका है, भर दिया मैंने और देखिए कितने अच्छे से मैंने भरा है। और यहाँ पे मैं तावा पे तेल डालकर इसको अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ, क्योंकि मैं कढ़ाई में पूरा तेल डाल के फ्राई नहीं करूँगी, क्योंकि तेल भी ज़्यादा खाना सेहत के लिए अच्छे नहीं होते फ्रेंड्स। तो चलिए मैं यहाँ पे वन बाई वन करके अच्छे से पलट के इसको भी फ्राई कर लेती हूँ। तो देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है, बहुत अच्छा लगा है और बहुत टेस्टी लग रहा था सब्ज़ी, बहुत टेस्टी मैंने खाई थी। और हम, मैंने तो दो तीन बार सब्ज़ी खाई थी, दो बार चावल में भी मैंने खाया था और रात में भी मैंने खाया था। और यहाँ पे देखिए जितना भी है तो मैं अच्छे से पहले फ्राई कर लेती हूँ और मेरा फ्राई हो चुका है। और यहाँ पे साथ में मैंने ग्रेवी का भी तैयारी कर दिया और ग्रेवी में मैंने जो थोड़ा सा जो मैंने मसाला पीसा था अलग से ग्रेवी मैंने नहीं बनाया है, जो मसाला था बचा हुआ उसी का मैंने ग्रेवी बनाया है। और यहाँ पे मैंने धनिया पत्ता साथ साथ में ऐड कर दिया है, क्योंकि धनिया पत्ता तो सब्ज़ी के लिए बहुत बेस्ट होती है। और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो ग्रेवी था खौलने लगा है, उबल आ गया है। तो मैं यहाँ पे जितना भी कैता भर के मैंने रखी थी सब इसके अंदर डाल दूँगी। थोड़ा देर ये भी पकेगा तो क्योंकि ग्रेवी है तो अंदर जाएगा तो बहुत टेस्टी लगेगा और बहुत टेस्टी बना था फ्रेंड। और जो जो जिनको एक कैता का सब्ज़ी पसंद है भरुआ टाइप से तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और देखिए कितना टेस्टी मेरा सब्ज़ी बना है। और फ्रेंड्स ये इवनिंग टाइम हो चुकी है और यहाँ पे शाम बत्ती दिखाने का टाइम हो चुका है तो मैंने यहाँ पे शाम बत्ती दिखा दिया है, क्योंकि शाम बत्ती एक दिखाना घर में बहुत अच्छी चीज़ होती है।
और एनर्जी के साथ ये सब काम करनी चाहिए, बहुत अच्छी चीज़ होती है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने शामबत्ती दिखा के और यहाँ पे मैंने कपड़ा प्रेस करने लगी हूँ क्योंकि किट्टू भी अभी ट्यूशन गया है। तो मैं सोचा कि चलो मैं खाली बैठी हूँ तो मैं अपना सारा काम जो बचा हुआ मैं निपटा लेती हूँ। और हस्बैंड भी खुश हो जाते हैं, उनके कपड़ा आयरन करके रखा हुआ रहता है, सुबह उनको पहन के जाना होता है तो वो भी खुश हो जाते हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ पे किट्टू का भी कुछ कुछ कपड़ा था, हस्बैंड के भी कपड़े थे। तो चलो मैं यहाँ पे आयरन कर लेती हूँ। और फ्रेंड्स आप लोग को अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलें। और जो भी मेरे चैनल पर नया हो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स क्योंकि आप लोग का सपोर्ट की ज़रूरत है प्लीज़, और आप लोग दिल से सपोर्ट कीजिए क्योंकि आप लोग के बिना का सपोर्ट कुछ नहीं है। चलिए मैं यही वीडियो के साथ यहाँ पे एंड करती हूँ। अभी के लिए बाय बाय।